Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका Instagram Account Login nahi ho raha hai तो आप उसे Login कैसे कर सकते हैं। Login करते समय आपको कोई भी Problem आता है, इनकरेक्ट पासवर्ड बता रहा है या कोई भी Problem आ रहा है, तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, सही तरीका क्या है Login करने का, तो मैं आपको बताऊंगा। तो इसके लिए आपको Instagram ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों, अगर आप आईडी भी भूल गए हैं, पासवर्ड भी भूल गए हैं, तो भी आप इजीली अपने Account को Login कर सकते हैं। तो कैसे आपको Login करना है दोस्तों, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आप भी कीजिएगा, तो आपका हंड्रेड परसेंट आपका Account Login हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको गाइज नीचे में आपको फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक कर दीजिएगा, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है,
जिस मोबाइल नंबर से आपका Account बना होगा।
देना है, या आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हो, जीमेल आईडी भी डाल सकते हो, या यूजर आईडी भी डाल सकते हो। तो मैं आपको एग्जांपल के तौर पर मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, क्योंकि मोबाइल नंबर से Account जल्दी से Login हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे फाइंड Account पे क्लिक कर देना है। फाइंड Account पे क्लिक करने के बाद जो भी आप मोबाइल नंबर डालिएगा उस पर एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा, तो उस कोड को यहाँ पे डाल देना है, यानी आपको ओटीपी यहाँ पे डाल देना है, जो कि सिक्स डिजिट का ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर से जितने भी Account बने होंगे वो सारा Account यहाँ पर आपको दिख जाएगा, जो कि मेरा यहाँ पे देख सकते हो चार पांच Account यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो मेरा जो कि रियल Account है Gupta Tricks, तो मैं इसी Account को यहाँ पे Login करके आपको दिखाऊंगा। तो Login करने के लिए आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, क्रिएट ए न्यू पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेना है, यानी आपको नया पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों आप इस पासवर्ड को आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी आपको इस पासवर्ड को काम आ सकता है। पासवर्ड डालने के बाद मैंने दोस्तों आपको पहले ही वीडियो में बताया था कि अगर आपको आईडी या पासवर्ड पता नहीं है तो फिर भी आप अपने Account को ईजिली Login कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल दिखेगा, आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आपका जो Instagram Account है और दोस्तों यहाँ पे Login हो चुका है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।